है गाइस आपको गाजेट पिक से यूटीब चनल पर सौगत है गैस अगर आप एक बेस्ट एलिडी टीवी खरीदना चाहता है और अगर आपका बजेट 20,000 रुपीज है देन के से वीडियो आपको हेल्प करेगा अंडर 20,000 रुपीज में आपको आपको बेस्ट टीवी चू आपडेटेट रहे थे हैं इसके लब अगर आपको कोई भी कोस्चिन हो या फिर आप कोई भी हड़्प चाते हो तो कॉमेंट करके पूछ सेकते हैं इसके लब इन टीवी के पार्चेस लिंग डेस्क्रिप्शन में प्रोवाइट किया गया है तो इस से भी कम प्रैस में और इस सॉनी ब्राविया 32 इंच की एक HD रेडी टीवी है जो 50 हर्स के रिफ्रेस्ट के साथ आता है कानेक्टिविटी के लिए आपको इसमें 2 HDMI पोर्स एंड 1 USB पोर्ट मिल जाता है ये LED टीवी 20 वाट की साउंड आटपूर्ट पोवाइट करता है एंड इसमें विल्ट इन FM र आंस्टेबल इलेक्रिसिटी जैसे प्रॉब्लें से प्रोडेक्ट करता है इसके लब इस LED टीवी में रिजलोशन इंच से टेकनलोजी का यूस किया जाता है जिससे आपको एकुरे डिटल्स और कालर्स देखने मिलते हैं गैस जो लोग समसंग ब्रांड को ट्रस्ट करते है उनके लिए समसंग वांडर 10 में बेस्ट होगा अंडर 20,000 रुपिस में और सबसे बड़िया बाधा गाइस एस समसंग के एक स्मार्ट टीवी है जिसमें अलेक्स सा वोईस असे टीवी से कम प्रेस में मिल जाता है समसंग का ये टीवी समसंग की खुद की टाइज और रन कर के लिए इसमें आपको two HDMI ports and one USB port मिल जाता है इसके लिए टीवी 20W के sound output प्रवाइड करता है जो Dolby Digital Plus भी सपोट करता है इन सब के लबग इस आप इस टीवी को as a personal computer, music player system, home cloud storage and lightcast display भी यूज़ कर सकते हैं और screen mirroring की feature भी इसमें मिल जाता है देनके इस बात करते हैं LG की तरव अप्लिकेसिंस उसकरने मिल जाते हैं और आप इसे as a smart dashboard भी उसकर सकते हैं जिससे आप आपके घर के सारे smart devices को इसकी big screen से control कर सकते हैं इस TV के advanced image processor colors को adjust करके आपको richer and more natural images सो करता है साथे इसके active HDR details को और भी enhance करता है इस TV में आपको multi-angle sound system मिलता है जिससे TV हर angle पे sound deliver कर पता है साथ इसके dolby audio की बेज़े से आपको एक immersive theater quality के experience हो जाता है इसके लबगेस आपको इसमें multitasking की feature भी मिल जाता है यानि आप TV देखते हुए simultaneously आप दूसरा कोई application भी यूज कर सकते हैं और गैस इसके refresh rate है 50Hz की and connectivity के लिए मिलता है वही 2 HDMI ports and 1 USB port गैस यहां तक अगर आपको वी के पास दो बेस्ट options रहे थे हैं Mi 4A Pro and OnePlus OI series यह दोनों TV आपको 16,000 रुपिस का अंदर ही मिल जाता है लेकिन इनके feature से यह दोनों TV इनका price पुरा justify करता है तो गैस एक एक करके इनके बड़ा में जानते हैं तो गैसे Mi 4A Pro Smart TV साओं में की patch wall UI पर रान करता है लेकिन फिर भी आपको इसमें latest Android 9 OS के option मिल जाता है जिससे इसकी usability बहुत easy हो जाता है इसके लबाग मी 4A Pro में आपको 20 plus content platforms मिल जाते हैं जिसमें Netflix, Prime Video, Disney Plus, Hoster, G5, MX Player जैसे popular streaming apps भी आ जाते हैं AV HD resolution TV है जिसमें 60Hz के refresh rate आता है and connectivity के लिए 3 HDMI ports and 2 USB ports मिलते हैं और इसके 20Watt के DTS HD stereo speakers nice if आपको एक stunning sound forward करता है बलकि इसके sound से फूरे room को fill कर देता है इसके लबाग इस TV में data server mode भी आता है जो answer करता है कि आप कम से कम internet रिउस करके जादा से जादा content निज़ो कर पाए इसके लबाग इस TV में आपको built-in Chromecast and Google Assistant की feature भी मिल जाता है गेस इस OnePlus की Y32-inch HD LED TV में भी आपको 60Hz की refresh rate मिलता है ATV Android पर run करता है इविन आपको इसमें Play Store भी उसकरने मिल जाता है और popular streaming apps तो support करता ही है इसके लबे इसमें Google Assistant भी integrated है और आप इस TV को voice से भी control कर सकते हैं इसमें भी 20 words की speaker साता है जो आपको एक immersive audio provide करता है उपर से आपको इसमें भी Dolby Audio मिल जाता है जिससे इसके sound और भी crystal clear हो जाता है इस TV की special gamma engine आपके content को optimize करके content की noise reduction, color space mapping, dynamic contrast management and anti-alyzing में help करता है इसके लब इसके 93% DCI-P3 color government आपको vivid images provide करता है और in addition of Android आपको इसमें OnePlus के oxygen play भी मिल जाता है तो कि इस एही थे आजकर लिस्ट की 5 best LED TVs under 20,000 रुप आपको कौन सा TV लेना है लेकिन फिर भी अगर आपको कोई confusion है तो आप comment करके पूच सेकते हैं इसके लबा अगर आपको यह वीडियो अच्छा लागा तो वीडियो को एक like करते ना और चानल को subscribe करके notification भी all पर सेट करते ना आगे और वेस गैजट से related वीडियो देखने के क में एक न लेदे करते वालतल है